हेलो गाइस तो welcome back to my channel Technical Pirie. तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है Redmi Note 9 Pro Max turn on HDR camera. तो मैं आपको आज ये बताऊंगा कि Redmi Note 9 Pro Max में, ठीक है, आपको कैमरा ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाता है HDR का ऑप्शन। तो आपको बताऊंगा कि ये जो HDR है ये क्या क्या यहाँ पर वर्क करता है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको फुल डिटेल्स वगैरह बताऊंगा। तो ये जानने के लिए आपको वीडियो पे बने रहिए और साथ ही साथ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर पहला जो स्टेप है, आपको कैमरा को ओपन कर लेना है। कैमरा को ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो HDR जो है यहाँ पर टर्न ऑफ है, ठीक है, ये ऑफ है। तो इसको आपको क्लिक करना है एक बार। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है मैं आपको बताऊंगा। ये ऑटो में रखने से क्या होता है वो भी मैं आपको बता दूंगा। ये ऑटो में रखने से, ठीक है, ये जो है एक ब्राइटनेस का तरफ से यहाँ पर वर्क करता है, ठीक है, ये ब्राइटनेस का ब्राइटनेस का वर्क करता है। आप कभी भी अंधेरा में क्लिक करेगा तो आपका फोटो जो यहाँ पर ऑटोमेटिकली यहाँ पर अच्छा निकल जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर ऑटो पर भी रख सकते हैं और आपको यहाँ पर ऑन भी रख सकते हैं। ऑन पर रखने से क्या होगा कि आप खुद भी यहाँ पर एडजस्ट वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर HDR पर क्लिक करना है। तो अभी मैं आपको ऐसे बताऊंगा, HDR पर मैंने क्लिक कर लिया। देखिए मेरा जो अभी कैमरा जो है, ठीक है, यहाँ पर बहुत ही अच्छा यहाँ पर शो हो रहा है, ठीक है। तो अभी आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आने से क्या होगा कि आपका कैमरा जो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, पूरी तरीके से काले हो रहा है, ठीक है। आपका फ़ोटो जो पूरी काले हो चुका है, क्लियर वगैरह नहीं आ रहा है। तो आप यहाँ से एडजस्ट वगैरह कर सकते हैं आपका ब्राइटनेस वगैरह, ठीक है। आपका पिक्चर क्वालिटी जो है यहाँ पर बहुत ही अच्छा निकलेगा। तो आपको ये जो ठीक है हाई करके रखना है। तो मैं आपको यहाँ पर शो कर रहा हूँ, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा क्वालिटी जो है धीरे धीरे से पूरे तरीके से पूरा क्लीन निकल रहा है, ठीक है, बहुत ही अच्छा निकल रहा है। तो आप ऐसे यहाँ पर एडजस्ट करने के लिए आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो ये जो है ब्राइटनेस का यहाँ पर वर्क करता है, ठीक है, ये ये जो है आपको ब्राइटनेस का वर्क करता है। तो आपको यहाँ पर थोड़ा थोड़ा आपको यहाँ पर मिल जाएगा एक ऑप्शन। तो आपको इसको अप करने से आपको कैमरा जो है यहाँ पर बहुत ही अच्छा निकलेगा। तो आपको ये डाउन करने से आपको कैमरा जो यहाँ पर पूरी तरीके से काले हो जाएंगे। तो आप ऐसे ऐसे कर कर आप इसको वर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो यही था आज का प्रोसेस। तो आशा कर रहा हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.